Hello friends, welcome to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं Chicken Dum biryani. इसे मैंने बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच काली मिर्च का पाउडर, दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहे तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे दस मिनट के लिए हम रेस्ट पे छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हमने लिया है एक किलो चावल। ये extra long grain basmati rice है। इसे अच्छे से धोकर इसे आधे घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने लिया एक कढ़ाई और उसे अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें मैंने ढाई सौ ग्राम ऑयल लिया है और इसमें मैं सबसे पहले प्याज को फ्राई कर लूँगी। तो प्याज मैंने करीब करीब आधी किलो ली थी, तो इसे मैंने बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लिया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये एकदम हमें ब्रिस्ता बना लेना है प्याज का। इसे हम फटाफट से निकाल लेंगे और इसी ऑयल में अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। तो चिकन को हम दो बार में फ्राई करेंगे। इसे हमने अस्सी परसेंट तक कुक कर लेना है, उससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। आप इस तरह से एक बार बनाकर देखेंगे, बहुत ही मज़े का बन के तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हमने चिकन को अच्छे से फ्राई कर लिया है। इसी तरह हमने बाकी बचे चिकन को भी फ्राई कर लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, भुन जाने के बाद चिकन हमारा फ्राई हो जाने के बाद कितना प्यारा सा कलर आ जा रहा है इसमें। तो बस इसी तरह से हमने सारे चिकन को फ्राई कर लेना है। चिकन हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है, देख सकते हैं। इसे अब हम निकाल लेंगे और देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें कितना प्यारा सा कलर आया है। बस इसे हमने अस्सी परसेंट तक ही कुक करना है, देख सकते हैं। अब हम इसे रख देंगे साइड में और इसी ऑयल में हम बाकी का प्रोसेस कर लेंगे। हमने कुछ खड़े मसाले लिए जिसमें इलायची है, काली मिर्च है, जावित्री है, बड़ी इलायची है, दालचीनी है, लौंग है, काला जीरा और दो तेज पत्ता है। इसे इसमें ऐड कर देंगे और इसे तेल में हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि ऑयल में जो है मसाले का फ्लेवर अच्छे से चला जाए। साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक मीडियम साइज का टमाटर का प्यूरी और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा और आठ से दस कटी हुई हरी मिर्च। और इसमें ऐड कर देंगे हम नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें और इसे हम अच्छे तरह से भून लेंगे। दूसरी तरफ हमने लिया एक पतीला जिसमें मैंने चावल से डबल पानी लिया है। दो चम्मच नमक ऐड कर लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे चार हरी मिर्च जिसे मैंने बीच से काट लिया है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक नींबू का रस और हम नींबू के छिलकों को भी छोटे छोटे काट कर इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद हमने लिया है दो चम्मच Biryani मसाला, इसे भी इसमें ऐड कर लेंगे और साथ ही हम चावल को भी ऐड कर लेंगे।
इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच ऑयल। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम दस से बारह मिनट तक अच्छी तरह से पका लेंगे। फ्रेंड्स, हमें इसे अस्सी परसेंट तक ही पकाना है। तो आइए देख लेते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, हमारा चावल जो है अस्सी परसेंट कुक हो गया है। देख सकते हैं कितना टूट जा रहा है ये। बस इसी तरह से हमने पका लेना है। और दूसरी तरफ हमने फटाफट से जो मसाला रेडी किया था उसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ता और साथ में हमने जो प्याज फ्राई करके रखा था उसे ऐड कर देंगे। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच Biryani मसाला और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। फ्रेंड्स, ये जैसे ही भुन जाएगा इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन को। चिकन को हमने इसमें ऐड कर लिया है। अब इसे हम दो से तीन मिनट तक मसाले के साथ चिकन को बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप के आसपास पानी और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छी से हाई फ्लेम पे कुक कर लेंगे। इसके बाद हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसे रख देंगे साइड में। तो हमारा चिकन बिल्कुल तैयार है। दूसरी तरफ हम प्लेटिंग के लिए एक पतीला लिया है और उसमें मैंने एक चम्मच घी ऐड किया है। इसके बाद मैं चावल का लेयर रख रही हूँ और मैंने थोड़ा सा फूड कलर पानी में डालकर घोल लिया, उसमें मैंने चावल को डालकर मिक्स कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर से छिड़क कर और चिकन को डाल डाल रही हूँ। फिर से ले लेंगे चावल, इसके ऊपर से थोड़ा सा फूड कलर वाला चावल, थोड़ा सा फ्राई किया हुआ प्याज, कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता और फिर से हम इस पे ऐड कर देंगे चिकन को। बस इसी तरह से हमने सारे लेयर कर लेने हैं। हमारी चावल की लेयर कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसके ऊपर से ऐड कर देंगे कुछ ड्रॉप्स केवड़ा वाटर के। इससे जो है दावत वाली खुशबू आती है। फ्रेंड्स, आप इसे डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसके लीड को लगाकर आटे से इसे पैक कर देंगे और फ्रेंड्स इसे दस मिनट के लिए दम लगा लेंगे। तो हमारा Biryani दस मिनट के लिए दम हो गया है। अब हम आटे को आहिस्ता आहिस्ता निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे एक मोटी कॉटन के कपड़े से ढककर और उसके ऊपर से आप ढक्कन लगाकर भी इसे दम कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा चावल कितना खिला खिला बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हमारी Chicken Dum biryani बन के बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल कम मसाले में बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you.